om shanti. यह बाबा की सेवा के लिए नया चैनल चालू किया है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। om shanti.
om shanti. आज दिनांक 27 march 2022 अव्यक्त बाप दादा ने रिवाइज कोर्स 7 मार्च 1990 को हम बच्चों को जो वरदान दिया, वरदान का मनन कर उसका स्वरूप बनेंगे। बाप दादा वरदान में बोले, प्लेन बुद्धि बन, सेवा के प्लेन बनाने वाले यथार्थ सेवाधारी भव। आज बाप दादा हम बच्चों को यथार्थ सेवाधारी भव का वरदान दे रहे हैं। वरदान में बाप दादा कह रहे हैं, प्लेन बुद्धि बन, सेवा के प्लान बनाने वाले यथार्थ सेवाधारी भव। डिटेल में बाप दादा बोले, यथार्थ सेवाधारी उन्हें कहा जाता है जो स्व की और सर्व की सेवा साथ-साथ करते हैं। स्व की सेवा में सर्व की सेवा समाई हुई हो, ऐसे नहीं दूसरों की सेवा करो और अपनी सेवा में अलबेले हो जाओ। अर्थात आज बाप दादा हम बच्चों को यथार्थ सेवाधारी बनने के लिए यथार्थ सेवा की युक्ति बता रहे हैं कि यथार्थ सेवाधारी वे सेवाधारी हैं जो पहले स्व परिवर्तन करते हैं, स्व चेकिंग कर स्व को परिवर्तित कर विश्व परिवर्तन का आधार बनते हैं। अर्थात खुद की सेवा करने वाले ही विश्व की सेवा कर सकते हैं। ऐसे नहीं कि औरों की सेवा कर रहे हैं और खुद अलबेले बन रहे हैं। ऐसे बच्चों को बाबा मियाँ मिट्ठू की श्रेणी में रखते हैं, क्योंकि मुख से बोलने के बजाय अपने स्वरूप से सेवा करना, मनसा वाचा कर्मणा यथार्थ बाबा की रीति पर चलना, बाबा ने जो श्रीमत दी उस श्रीमत के अनुसार कदम बढ़ाना। तो ऐसे सेवाधारी जो पहले खुद का परिवर्तन करते हैं, खुद की सेवा करते हैं, खुद का कल्याण करते हैं और उसके आधार पर फिर विश्व का कल्याण के निमित्त बनते हैं।
आगे बाप दादा बोले, सेवा में सेवा और योग दोनों ही साथ हों, इसके लिए प्लेन बुद्धि बनकर सेवा के प्लेन बनाओ। प्लेन बुद्धि अर्थात कोई भी बात बुद्धि को टच नहीं करे, सिवाय निमित्त और निर्माण भाव के। हद का नाम, हद का मान नहीं, लेकिन निर्माण। यही शुभ भावना और शुभ कामना का बीज है। अर्थात बाबा आज खुद की सेवा करने के लिए यथार्थ सेवा बता रहे हैं कि सेवा के साथ साथ योग भी आवश्यक है। जब तक स्व परिवर्तन नहीं होगा तो विश्व परिवर्तन भी नहीं होगा, और स्व परिवर्तन का आधार है योग, बाबा की याद, बाबा की श्रीमत पर चलना, बाबा के ज्ञान को धारण करना, बाबा के ज्ञान को धारण कर उसका स्वरूप बनना। इसके लिए बाबा कहते कि प्लेन बुद्धि होना आवश्यक है, अर्थात जिसकी बुद्धि हल्की, साफ, स्वच्छ है वही पिता परमात्मा से टच हो सकता है, पिता परमात्मा की श्रीमत पर चल सकता है, पिता परमात्मा के ज्ञान का स्वरूप बन सकता है और उसके आधार पर ही विश्व कल्याण कर सकता है। तो ऐसी साफ, स्वच्छ, प्लेन बुद्धि होना उन बच्चों के लिए अति आवश्यक है जो निर्माणचित होकर रहते हैं, निमित्त भाव स्मृति में रखते हैं। ऐसा नहीं कि सेवा की और खुद के प्रति अलबेले बन गए। तो ऐसे बच्चे जो हद के नाम मान शान से उपराम रहते हैं, एक पिता परमात्मा पे पूरा पूरा न्योछावर होते हैं, निर्माणचित बनकर रहते हैं, वही शुभ भावना और शुभ कामना का बीज है। स्लोगन में बाबा बोले, ज्ञान दान के साथ साथ गुण दान करो तो सफलता मिलती रहेगी। ज्ञान दान के साथ साथ गुणों का दान करते रहो तो सफलता मिलती रहेगी। अर्थात बाबा आज हम बच्चों को वाणी के साथ साथ अपने कर्म द्वारा, अपने चाल चलन द्वारा, अपने चेहरे द्वारा गुणों का दान करने की श्रीमत दे रहे हैं कि जो बच्चे ज्ञान के साथ साथ गुणों का दान करते हैं वही सफलता मूर्त बनते हैं।
आज बाप दादा ने अव्यक्त वाणी में हम बच्चों का अटेंशन खिंचवाया, रूलिंग तथा कंट्रोलिंग पावर से स्वराज्य की प्राप्ति। रूलिंग तथा कंट्रोलिंग पावर से स्वराज्य की प्राप्ति। बाप दादा आज अपने स्नेही बच्चों को दो बातों के आधार पर चेक कर रहे हैं। बाप दादा देख रहे हैं कि स्नेह का प्रत्यक्ष स्वरूप बच्चों को संपन्न एवं संपूर्ण बनाता है। हर एक में रूलिंग पावर और कंट्रोलिंग पावर कहां तक आई है, आज बाबा देख रहे हैं। जैसे शरीर की स्थूल कर्मेंद्रियां आत्मा के कंट्रोल से चलती हैं, जब चाहें जैसे चाहें जहां चाहें वैसे चला सकते हैं और चलाते रहते हैं। कंट्रोलिंग पावर भी जैसे हाथ पांव स्थूल शक्तियां हैं, ऐसे ही मन बुद्धि और संस्कार आत्मा की सूक्ष्म शक्तियां हैं। सूक्ष्म शक्तियों के ऊपर कंट्रोल करने की पावर अर्थात मन बुद्धि को संस्कारों को जब चाहे जहां चाहे जैसे चाहे जितना समय चाहे, ऐसा कंट्रोलिंग पावर रूलिंग पावर कहां तक आई है। तो बाप दादा चेक कर रहे हैं कि जिस प्रकार स्थूल कर्मेंद्रियों का कंट्रोल सूक्ष्म कर्म कर्मेंद्रियों के हाथ में होता है, ऐसे ही सूक्ष्म कर्मेंद्रियों का कंट्रोल आत्मा जो स्वराज्य अधिकारी है उसके कंट्रोल में कहां तक है। क्योंकि आत्मा कंट्रोल करती है सूक्ष्म शक्तियों को और सूक्ष्म शक्तियां कंट्रोल करती हैं कर्मेंद्रियों को। तो बाप दादा आज यही देख रहे हैं कि कंट्रोलिंग पावर से स्वराज्य की प्राप्ति कहां तक हुई है, रूलिंग पावर से स्वराज्य प्राप्ति कहां तक की है। रूलिंग पावर अर्थात पिता की श्रीमत के अनुसार कर्म करना, मनसा वाचा कर्मणा श्रीमत अनुसार चलना, और कंट्रोलिंग पावर अर्थात खुद का नियंत्रण रखना, बिंदु लगा देना किसी भी समस्या पर, अपने लक्ष्य की ओर ध्यान रखना, उसके बीच में जो भी समस्या आती है, परिस्थिति आती है, उस पर बिंदु लगाकर आगे बढ़ जाना। तो आज बाप दादा हम बच्चों को संपन्न संपूर्ण बनाने के लिए स्नेही बच्चों की निशानियां देख रहे हैं, दो आधार देख रहे हैं, कंट्रोलिंग पावर और रूलिंग पावर।
तो बाप दादा कह रहे हैं, इन्हीं के आधार पर तुम बच्चे स्वराज्य अधिकारी बनते हो इस संगम युग पर, और सतयुग में राज्य अधिकारी बनते हो। और जब भक्ति मार्ग शुरू होता है तो तुम नंबरवार श्रेष्ठ भक्त बनते हो, श्रेष्ठ पुजारी बनते हो। तो बाबा की आशा है कि अलमाइटी अथॉरिटी की संतान मास्टर अलमाइटी अथॉरिटी हो। सभी शक्तियों को, कर्मेंद्रियों को, ज्ञानेंद्रियों को अपनी इच्छा अनुसार हैंडल करना, यही बच्चों का ब्राह्मण जीवन का आधार है। इस छोटे से संगम युग पर, इस अंतिम छोटे से ब्राह्मण जन्म में हमें सारे कल्प की प्राप्ति करनी होती है। तो बाप दादा कहते यही वो जन्म है जो ब्राह्मण जन्म में तुम बच्चे पुरुषार्थ कर श्रेष्ठ स्वराज्य अधिकारी बनते हो और विश्व राज्य अधिकार प्राप्त करते हो। साथ साथ जब भक्ति शुरू होती है तो श्रेष्ठ पुजारी बनते हो, अर्थात ऊंचे ते ऊंचे भक्त बनते हो। भक्त भी नंबरवार होते हैं, अर्थात ऐसे ब्राह्मण आत्माएं भी नंबरवार होते हुए आत्मिक प्यार अटूट अखंड है। वेराइटी चलन, वेराइटी संस्कार देखकर प्यार करते हैं तो वह अटूट और अखंड नहीं होता है। किसी भी आत्मा के अपने प्रति व दूसरों के प्रति चलन अर्थात चरित्र वह संस्कार दिल पसंद नहीं होंगे तो प्यार की परसेंटेज कम हो जाती है। लेकिन आत्मा श्रेष्ठ आत्मा के भाव से आत्मिक प्यार उसमें परसेंटेज नहीं होती। कैसे भी संस्कार हों, लेकिन ब्राह्मण आत्माओं का सारे कल्प में अटूट संबंध है, ईश्वरीय परिवार है। बाप ने हर आत्मा को विशेष चुनकर ईश्वरीय परिवार में लाए हैं। तो अब बाप दादा से शक्तियां ग्रहण कर, श्रीमत धारण कर, अपने रूलिंग पावर और कंट्रोलिंग पावर द्वारा स्वराज्य अधिकारी बन विश्व राज्य का अधिकार प्राप्त करना है। श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ बनने के लिए इस अंतिम ब्राह्मण जन्म में स्वयं को पूरा पूरा बाप दादा पर अर्पण कर देना है। अच्छा, om shanti.